पीएम नरेंद्र मोदी का डिग्री विवाद एक बार फिर गर्मा गया है। केंद्रीय सूचना आयोग ने दिल्ली यूनिवर्सिटी से साल 1978 में बीए डिग्री के बैच के सभी छात्रों के रिकॉर्ड की पड़ताल करने के निर्देश दिए हैं। केंद्रीय सूचना आयोग ने 1978 में बीए की डिग्री हासिल करने वाले सभी छात्रों के रिकॉर्ड की कॉपी आरटीआई आवेदनकर्ता को उपलब्ध कराए जाने के निर्देश दिए हैं। दरअसल आरटीआई कार्यकर्ता नीरज ने दिल्ली विश्वविद्यालय से 1978 में बीए के रिकॉर्ड मांगे थे, लेकिन विश्वविद्यालय ने यह कहते हुए जानकारी देने से इनकार कर दिया कि यह एक छात्र की निजी जानकारी है और इसका किसी भी तरह के सार्वजनिक हित से कोई लेना देना नहीं है। हालांकि अब सूचना आयुक्त के श्रीधर आचार्युल ने दिल्ली यूनिवर्सिटी की जनसंपर्क अधिकारी मीनाक्षी सहाय से रिकॉर्ड की जांच करने के निर्देश दिए। उन्होंने मीनाक्षी की इस दलील को भी खारिज कर दिया जिसमें कहा गया था कि यह थर्ड पार्टी इंफॉर्मेशन है। फिलहाल सूचना आयोग ने दिल्ली यूनिवर्सिटी से 1978 में बीए की परीक्षा उत्तीर्ण करने वाले सभी विद्यार्थियों के रोल नंबर, नाम, पिता का नाम, प्राप्तांक समेत सभी सूचनाएं देखने और इनसे संबंधित रजिस्टर की संबंधित पेज की प्रमाणिक कॉपी मुफ्त में उपलब्ध कराने का आदेश दिया है। दरअसल पहली बार पीएम मोदी का डिग्री मामला तब चर्चा में आया था जब आम आदमी पार्टी संयोजक अरविंद केजरीवाल ने पिछले साल अप्रैल में उनकी बीए की डिग्री को फर्जी बताया था। उस वक्त दिल्ली यूनिवर्सिटी के रजिस्ट्रार ने सामने आकर कहा था कि हमने रिकॉर्ड चेक किए हैं, पीएम की डिग्री असली है। इसके अलावा बीजेपी अध्यक्ष अमित शाह और वित्त मंत्री अरुण जेटली ने भी प्रेस कॉन्फ्रेंस में पीएम मोदी की डिग्री सार्वजनिक की थी। तो केंद्रीय सूचना आयोग का यह फैसला उन लोगों के लिए सुकून भरा हो सकता है जो सूचना पाने के लिए आरटीआई का सहारा लेते हैं, लेकिन उन्हें सूचना देने में अधिकारी आनाकानी करते हैं। अब दस्तावेजों के उजागर हो जाने के बाद यह पता चलेगा कि पीएम मोदी की डिग्री असली है या फिर फर्जी। देखते रहिए DB Live.